नमस्कार, संसार क्रांति की टीम इस वक्त जींद में मौजूद है और जैसा कि राजनीतिक जो राजधानी जींद को माना जाता है, जो सरगर्मियां वो तेज हो चुकी हैं। ऐसे में जो हरियाणा जो विधानसभा चुनाव है वो भी नज़दीक आने वाला है और ऐसे में अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों की बात करते हैं तो सभी के सभी जो संभावित कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी, इनेलो की तरफ से, बीजेपी की तरफ से, तो संसार क्रांति चैनल हर बार किसी न किसी दिग्गज नेता से और जो संभावित जो मजबूत प्रत्याशियों से मुलाकात कराता है। तो आज हम मुलाकात कराएंगे विधानसभा क्षेत्र जुलाना से जो संभावित प्रत्याशी है कांग्रेस पार्टी की तरफ से नरेश भनवाला। नरेश बन-, बनवाला के बारे में बताना चाहेंगे कि ये स-, जिला पार्षद रहे हैं और सामाजिक क्षेत्र में भी कार्य करते रहे हैं और करने भी लग रहे हैं। नरेश जी, कार्यक्रम में स्वागत आपका।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत है और हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं मैं जन संसार जन क्रांति की तरफ से के।
बिल्कुल नरेश जी, क्या लगता है जुलाना क्षेत्र की जैसे आप तैयारी कर रहे हैं तो किस तरह की समस्याएं नजर आ रही है क्षेत्रों को लेकर के, क्योंकि पिछड़ा क्षेत्र जींद पूरा पूरा कहलाता है, तो अभी भी आप सामाजिक क्षेत्र में भी भाग लेते हैं, तो ऐसे में कौन सी ऐसी कमियां समस्याएं नजर आ रही है कि वो इस समय आप, अ, राजनीतिक पार्टी के लिए तैयारी कर रहे हैं और तो उनको दूर करने का कार्य करेंगे?
बिल्कुल जी, हमारा जुलाना के साथ साथ पूरा जींद ही एक पिछड़ा हुआ क्षेत्र माना जाता है, क्योंकि हम राजनीतिक शिकार रहे हैं।
जी बिल्कुल सर। जी।
जींद और जुलाना हमारा जो क्षेत्र है raily करने के लिए तो प्रसिद्ध है, क्योंकि हमारे जो लोग हैं वो बड़े भोले भाले लोग हैं, वो जल्दी बकावे में आ जाते हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
यहाँ एजुकेशन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, यहाँ मेडिकल फैसिलिटी बिल्कुल नहीं है।
हम्म, हम्म,
अगर मेडिकल की हम बात करेंगे, अगर छोटा सा बच्चा बीमार हो जाता है ना हमारा, जींद तो कुछ है नहीं, या तो हिसार जाते ही या रोहतक जाना पड़ता बिल्कुल, कहीं ना कहीं हमारे।
हम्म, कहीं स्वास्थ्य के अंदर कोई ना कोई कमियां, शिक्षा में भी कमियां हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल कमियां हैं सर, और समस्या हमारी बहुत है।
जी
हमारा जुलाना के अंदर पीने के पानी की भी बहुत बड़ी समस्याएं हैं, क्योंकि हमारे जो जुलाना क्षेत्र है बेसिकली प्योरली एक ग्रामीण क्षेत्र है।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल।
यहाँ की समस्याएं बहुत रहती हैं।
बिल्कुल न,
गरीब आदमी, गरीब तबका, मीडियम तबका हमारा बहुत ज़्यादा है। पीने के पानी की व्यवस्था यहाँ ठीक नहीं है, मेडिकल फैसिलिटी भी यहाँ बिल्कुल नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और अगर सड़कों की बात करें तो आप जुलाना से अभी जाके देखना, आप जुलाना के अंदर तो गड्ढे मिलेंगे, बिल्कुल ऐसा सिस्टम मिलेगा।
हम्म, हम्म,
मेन रोड के बीच में भी आप जाओगे ना तो ऐसे बीच के में ऐसे बना रखे हैं कि गड्ढे के आप गाड़ी, मेरे ख्याल में नई गाड़ी दो चार दिन में खराब हो जाएगी।
बिल्कुल। तो नरेश जी, जैसे ही राजनीति की करियर की आपकी बात करते हैं तो आपका जो शुरुआती दौर था, अ, आपका पहला इलेक्शन था जिला पार्षद का, उसमें आप विजयी हुए, तो अभी भी विधानसभा क्षेत्र जुलाना से आप तैयारी कर रही हैं, तो आपको राजनीति प्लेटफॉर्म पर चढ़ने के लिए तो मार्गदर्शन करने वाला या आपके मन के अंदर जो राजनीति की तरफ से आकर के ये स-, जनता की जो सेवा करने का जो जज्बा है, ये कैसे जागा?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, हाँ जी, हाँ जी, जी, हाँ जी, हाँ। मेरा ये जगह है जी, मेरा बेसिकली गांव में बिलोंग करता हूँ मैं, सिवाहा गांव है मेरा।
गांव कौन सा आपका? जी।
जो मेरे आसपास के जो लोग थे, हमारे बड़े भाई हैं, चाचे ताऊ थे, उन्होंने ही मेरे को आगे किया।
हम्म,
मैं किसी पॉलिटिकली की उसमें नहीं था।
बिल्कुल।
ये सही है कि मैं आगे चल के ने मुझे कुछ अच्छे पॉलिटिकल लोगों का साथ मिला, जिसमें रणदीप सुरजेवाला एक है।
हम्म, हम्म,
उसके हिसाब से मैंने देखा कि भाई ये जो सिस्टम है।
तो कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए हैं तो अच्छा, रणदीप सुरजेवाला के साथ।
बिल्कुल जी, मैं कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ। हाँ, रणदीप सुरजेवाला के साथ।
तो हरियाणा के अंदर जो गुटबाजी है आपस में, कांग्रेस पार्टी कहीं रणदीप गुट, कहीं तंवर गुट, कहीं सैलजा गुट, कहीं हुड्डा गुट, इसके बारे में क्या विचार है?
कांग्रेस पार्टी में कोई गुट नहीं है जी।
लेकिन नाम से तो सामने आते हैं ना हमेशा।
नहीं, देखो लीडरशिप है, लीडरशिप है, लीडर कांग्रेस एक बड़ा परिवार है।
जी बिल्कुल। आप जब कांग्रेस पार्टी से जुड़े थे तो कहीं ना कहीं जब हम जिस पार्टी से जुड़ते नेता या नीति, तो क्या अच्छा लगा आपने कांग्रेस पार्टी से?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। कांग्रेस पार्टी एक संगम है, विचारों का संगम है, जाति धर्म का संगम है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
ये किसी विशेष पार्टी की, एक विशेष जाति की पार्टी नहीं है, विशेष धर्म की पार्टी नहीं है।
बिल्कुल। जी।
यहाँ आप अपने विचारों के खुले खुलेपन से आप रख सकते हो।
बिल्कुल।
एक नियत और नीति साफ है।
हम्म। तो कहीं ना कहीं नीयत और नीति अच्छी लगी तभी कांग्रेस पार्टी से जुड़े हैं और कोई गुटबाजी नहीं है ऐसा।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ, कोई गुटबाजी नहीं है।
बिल्कुल। जब टिकट देने की बात आएगी विधानसभा में तो टिकट देने के बाद आपस से जो तालमेल है वो बनाएंगे।
हाँ बिल्कुल बनता है, बने।
तो ये आपस में टिकट के लिए कहीं ना कहीं कसमस कसमस जो गुटबाजी जो नजर आ रही है, इसका ही कारण है आपस में।
देख देखो, हर आदमी कोशिश करता है अपने क्वालिटी को दिखाने की, सेवा भाव को दिखाने की, अपने आप को।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब टिकट किसी एक व्यक्ति को मिल जाती है तो सारे एक हो जाते हैं और पूरी मेहनत करते हैं कांग्रेस में।
हम्म। बिल्कुल। तो नरेश जी, आपका जुलाना क्षेत्र को लेकर के मुख्य एजेंडा क्या रहेगा? क्योंकि हर एक नेता, जो भी नेता आता है वहां पर, उसका ये नेता रहता है कि विकास कराएंगे, ये क- पानी की समस्या दूर करेंगे, सड़क की समस्या दूर करेंगे। तो मतलब हालांकि वो अभी तक हो नहीं पाई, समस्याएं ज्यों की तो बनी हुई है। तो आपका एजेंडा क्या है?
बिल्कुल सही। मेरा एजेंडा सबसे पहले तो जो नौजवान साथी हैं उनको रोजगार दिलाने का रहेगा, पानी की समस्याओं का रहेगा, मेडिकल फैसिलिटी और एजुकेशन पे मेरा फोकस रहेगा।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल। सामाजिक क्षेत्र में, अ, जुलाना क्षेत्र के अंदर हम बात करते हैं, सामाजिक रूप से क्या पहचान आपने अब तक बनाई?
हाँ जी, हाँ जी,
क्योंकि जो जिला पार्षद के चुनाव के बाद भी आपका एक चुनाव वो डिले हुआ था, तो अभी भी अभी नेक्स्ट आप तैयारी में हैं, तो किस तरह का जुलाना क्षेत्र को लेकर के सामाजिक क्षेत्र में पहचान?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हम हमारा एक ही एजेंडा और एक ही मकसद है कि जो समाज का ताना बाना है ना, वो कभी हमारा खराब ना आए।
बिल्कुल।
इसके लिए हम कई बगैर डोर टू डोर भी जाके लोगों को समझाते भी हैं। कई बार आपस में अपने लेवल पे सम्मेलन भी किया हुआ है, नौजवानों को भी बुलाया है, किसान किसानों की जब बात आती है धरने पे वहाँ भी जाते हैं हम, वहाँ भी ये बातें करते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अगर भी जो सोशल है, हमारा जो भाईचारा है, कुछ राजनीतिक लोग इसमें आकर वो हमारा समाज का ताना बाना खराब करने में लगे हुए हैं।
बिल्कुल। हम्म।
हम सोशली उनसे अपील भी करते हैं, नैतिक हमारा फर्ज भी बनता है कि हम उनकी बकावे में ना आए, आपस में भाईचारा कायम रखें और ऐसे ही आगे बढ़े। अगर हम भाईचारा साथ चलेंगे तभी तो आगे प्रोग्रेस करेंगे, अदरवाइज तो हम नहीं रहेंगे।
बिल्कुल।
जो राजनीतिक आदमी है आज तक हमारा यूज करते हुए आए हैं।
बिल्कुल।
और जुलाना को अगर हम देखें तो जुलाना के अंदर नरवाना को लीजिए आप, उचाना को लीजिए, बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस कर गया, लेकिन जुलाना तो आज भी वही है, सब
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो नरेश जी अभी चलिए हाँ जींद उपचुनाव की बात कर लेते हैं, क्योंकि जींद की जो सरगर्मियां हैं वो चुनाव को लेकर के दस तारीख है नामांकन पत्र की लास्ट डेट है, अट्ठाईस जनवरी को चुनाव होने जा रहा है।
हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे में ही बीजेपी के अंदर भी, जेजेपी में भी, कांग्रेस में भी प्रत्याशी कौन सी पार्टी ने सामने लेकर के आ रही है अभी तक?
हाँ जी, हाँ जी।
तो क्या कहना चाहेंगे जींद के उपचुनाव को लेकर के? लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी ने तो अपना प्रत्याशी भी चुनाव मैदान में उतार दिया, तो अब इन पार्टियों की बात करते हैं, किस तरह का असर, क्योंकि लेट कर रहे हैं अभी तक, क्योंकि लास्ट तो मजबूरी है, वो तो करना पड़ेगा दस तारीख को, तो क्या कहना चाहेंगे?
हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल। कोई भी पार्टी अपने पत्ते खोलना नहीं चाह रही इस टाइम पे।
हाँ हाँ
वो चाह रही है कि किसी एक दूसरे की पार्टी का चेहरा देखे, कई समीकरण बिठाने में लगे हुए हैं।
बिल्कुल। हम्म, क्या लगता है कांग्रेस पार्टी को लेकर के कहाँ तक क्या अपनी, देखिए कांग्रेस पार्टी से आप भी लंबे टाइम तक जुड़े हैं और जींद का आंकड़ा पता है, तो जींद उपचुनाव को लेकर के, क्योंकि हरियाणा का जो आने वाला विधानसभा चुनाव उसका सेमीफाइनल है, तो इसका, इस चुनाव का, उपचुनाव का असर पड़ेगा उसमें, तो कांग्रेस पार्टी की कहाँ तक अपनी एक अहम भूमिका मानेंगे, या जीत या कहीं ना कहीं टक्कर, क्या मानेंगे?
लेकिन हाँ जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल। कांग्रेस पार्टी जीत के आएगी उपचुनाव में, कांग्रेस पार्टी काफी बहुमत से जीतेगी और एक इतिहास रचेगी यहाँ का, क्योंकि यहाँ की जनता तंग हो चुकी है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म,
आपने शहर की, पूरा शहर को जिनको देखा होगा उखाड़ के घेर दिया गया है, जिसका कोई वाली वारिस नहीं है।
जी बिल्कुल। चलिए नरेश जी, अगली मीटिंग में मिलते हैं आपसे। तो क्या संदेश जींद वासियों, क्योंकि चुनाव है और कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी आप एक युवा नेता भी हैं और जुलाना विधानसभा क्षेत्र में भी आपकी पुख्ता तैयारी चल रही है, तो अभी फिलहाल करंट में जींद की जनता को, क्योंकि जींद जो पिछड़ा क्षेत्र है, काफी पहले प्रत्याशियों को भी हमने बड़े बड़े नेता बनाया है, तो अब जींद की जनता को क्या अपील और क्या संदेश, कैसे नेता को चुने, क्या संदेश पहुंचाना चाहेंगे?
मैं जनता से यही आवेदन करना चाहता हूँ कि एक अच्छे व्यक्ति का चुनाव करें और कांग्रेस पार्टी पार्टी हमेशा से अच्छे लोगों का एक तालमेल, एक संगम रहा है।
जी। हम्म, बिल्कुल।
कांग्रेस पार्टी को इस चुनाव में ज़्यादा से ज़्यादा वोट देकर विजयी करें। ये हमारे प्रदेश और देश को बचा सकती है तो वो सिर्फ कांग्रेस पार्टी बचा सकती है।
बिल्कुल। तो ये हमारे साथ विधानसभा क्षेत्र जुलाना से जो संभावित मजबूत प्रत्याशी है कांग्रेस पार्टी की तरफ से नरेश भनवाला, इन्होंने सामाजिक क्षेत्र में भी पहले कार्य करते रहे हैं, अभी भी करने लग रहे हैं और जिला पार्षद रहे हैं। अभी बात करते हैं जींद उपचुनाव को लेकर के जनता को, मतदाताओं को, जींद की जनता को संदेश दिया है कि कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं, क्या संदेश दिया आपने?
भाई कांग्रेस पार्टी जो है वो ही हमारे देश प्रदेश का भला कर सकती है।
हाँ जी बिल्कुल, देश प्रदेश का भला करने की बात कांग्रेस पार्टी को नरेश जी ने यहाँ कही है। तो तमाम जानकारियों के लिए संसार क्रांति के साथ जुड़े रहिए। तब तक संसार क्रांति के लिए जींद से मैं अजय भारद्वाज।